हालो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में आज मैं हमको इस वीडियो में हेंट्स डिजाइन बनाना बताऊंगे जो कि हम चूड़ीदा ड्रेस एंड ब्लाउस में बनाएंगे यह देखिए हमारा डिजाइन स्टार्ट करते हैं इसका वित एट इंच लि अब यहां से टू इंच का मार्क लगाया यहां से इसको गोलाई करना है गोलाई ट्रेस कर रही हूं मैं अब हम इसको कट कर देंगे यह मैं कट कर रही हूं इसको यह देखिए कटिंग के बाद अब यहां पर हम पाइप इन लगाएंगे इसमें यह पाइप इन के लिए क्रॉस कट कपड़ा लिया है इसको डबल करके लगाएंगे पाइप इन डबल करके पाइप इन लगाने से इजी बैट ते गी और आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं इस पाइप इन को यह वाली पाइप इन बनाना भी बहुत आसान है एक बार ट्राइप करने से ही बैट जाएगी यह पाइप इन देखे मैंने स्टिच कर लिया है पाइप इन को यह स्टिच हो गया है हमारा हलका से कट लगाएंगे यह कोना है यहां पर इसको फॉल्ड करना है जो भार की साइट जो गैप है उसको हमें कवर करना है बस इसी में देखिए मैं धीरे धीरे इसको कवर करती जा रहे हूं और पाइपिन को हमेज़ थुड़ा थुड़ा स्टिच करना है और ज्यादे स्टिच एकसद करेंगे हम तो पाइपिन अच्छे से नहीं बैटेगी है हमारी देखिए और फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारे चैनल को सबिस्क्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सबिस्क्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करो और वीडियो से संबंदित कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरू करना मत भू डेना है यह पाइप इन कितनी फिनिशिंग से आ रही है हमारी यह दिखिए है यह पाइप इन हो गई है हमारी कम्प्लेट हमने एक कपड़ा लिया है यह एक्स्ट्रा है 3 इंच से तो हम इसको कट कर देंगे इसका लंबा इंटू चोड़ाई 3-3 इंच लेंगे अब इस पर हम पाइप इन लगाएंगे यह दिखिए जो कोना हाता है उसको कैसे स्टिश करना है डायरेक्ट इसको फॉल्ड करना है जिससे क्या अच्छे से बैठ जाएगी है पाइप इन और नहीं फ्रिल आएगा यह दिखिए स्टिश कर रही हूं है पाइप इन को नीची वाला कपड़ा है उससे को कवर करना है तो एकदम से हमारी फिनिशिंग भी आ जाएगे पाइप इन भी अच्छे से बैठ जाएगे यह मारा डिजैंग बनके तैयार है अब हम इसके लिए बनाएंगे जो फ्रिल बनाना है हमें उसके लिए पट्टी बनाएंगे पहले लीस बनाएंगे टू एंड आफ इंच लिया है मैंने यह यह हमारा बन गया अब हमें इसको सीधा करना है तो यह थोड़ा बड़ा है तो आप इसको किसी से भी सीधा कर सकते हैं यह देखिए अब हमें कपड़ा लेंगे इसको इस तरह से फॉल्ड करना है जो बीच में डिजाइन लगाना है इसको इस में को सेंटर में है यह देखिए यापर यह हमारा डिजाइन आप इस डिजाइन को चुड़ी दर ट्रैस में भी बना सकते हो और ब्लाउज में भी बना असकते हैं को दोनों में बन सकती ही दिजाइन यह दिखिए अब हम इसमें फ्रिल बनाएंगे यहां से पहले थोड़ा कवर करेंगे इसको इस्टिच करेंगे इसको ओपन नहीं करना है यहां से लिए कि मैं इस्टिच कर रही हूं कि एक एक फ्रिल लेना है हमें कि यह मैंने इस्टिच इसली पहले किया है कि उपर की साइड यह ओपन नहीं रहाएगा दोनों साइट में तो जैसे स्टिच के आवा है तो वह अच्छे से फिनिशिंग शो होगा बैक साइड से भी और फ्रेंट साइड से भी है कि एक एक फ्रिल लेना है धीरे-धीरे करते हुए एक एक फ्रिल ले रही हूं मैं देखिए आप एक एक फ्रिल ले रही हूं तास्क में तोड़ा मैंने छूड़ दिया है बिना फ्रिल के लिए क्योंकि वहां से हमारी स्टिचिंग आ जाएगे अब सेकेंड साइड भी स्टिच करेंगे हम यहां भी हमें एक एक फ्रिल लेना है दीरे-धीरे यह दिखिए अपर दिखिए मैं दीरे-धीरे फ्रिल ले रही हूं एक एक और जैसे हम फ्रिल के लिए मशिन को रूपते हैं और इसको बूट को उठाते हैं तो हमारा निडल नीचे की साइड में होना चाहिए और वो नीचे नहीं होगा तो इस्टिचिंग थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा तो उससे क्या थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है अधिके है मेरा निडल हम हमेशा नीचे है यह दिके हैं पर आप यह हमारा हेंड्स बनके तयार हो गया है यह दिके हमारा हेंड्स कितना अच्छा लग रहा है थेंक्यू सो मच फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आप हमेरे